तो भाई मैंने फाइनली खरीद लिया आइफोन 14 लेकिन मेरे दोस्त के लिए और अन्बोक्सिंग की रीद निभाने के लिए इस वापस पैक करके अन्बोक्स कर रहे हैं तो भाई फिलिपकार्ट से पहले मैंने ब्लू ओडर किया था तेरे 60,68 रुपे में लेकिन भाई वो कैंसल हो गया पता नहीं क्या ही क्यों ही कैंसल हुआ फिर कैंसल होने के बाद इसके रेट बढ़ गए थे तो ब्लू मिल रहा था 65,000 पे में फिर हमने मंगवाया वाइट व 14 मिल रहा था और आइफोन 14 और 13 में इतना ज़्यादा डिफ्रेंस नहीं है कि हम 15,000 फाल्तू भरें तो तब हमारा विचार था आइफोन 13 लेने का लेकिए फिर आईए रिपेंप्लिक्टे की सेल जिसमें आइफोन 13 मिल रहा था 55,000 पे में और आइफोन 14 मिल रहा था 65,000 प जिए जोक सपाट आपका बजट है 70,000 पे और आपको लेना है अपल तो यही लोग है ना बागी भाई जिसके पास आइफोन 13 है और वो अपग्रेड करना चाहता आइफोन 14 में मजाक कर रहे हो क्या जब अपग्रेड कर ही रहे हो तो आइफोन 13 से आइफोन 14 या प्रो मैक् तो भाई अब बात करते हैं कि मेरे फ्रेंड ने ये क्यों खरीदा और मैंने ये उसे क्यों रेकोमेंड किया तो वो यूज कर था आइफोन 11 और जाना चाहता था आइफोन 13 में जैसे कि मैं पहले बता चुका उनकर डिफरेंस मच रहा नहीं था तो हमने आइफोन 14 ओडर कि और इसके अलावा बात करू कि कि इन है आइफोन खरीदना चाहिए जिन लोगों को चाहिए लोंग सोफ़ेर एंड सिक्योरिटी अपडेट्स और जिन लोगों को डूरेबिल्टी चाहिए कि भहला चार-पांच साल तक दबा के फोन चलाला है कोई बिना दिक्कत के चले तो इस एपल भाई टॉप नॉच और इसके लावा बात करें कि भही आपको जैसे कॉल रिकोर्डिंग चीए जदा पंगे-वंगे वाले सौफ़ेर डालने है तो भही आपके लिए अपल नहीं बना क्योंकि एको सिस्टम में आने के बात खर्चा तो भाई आपका करवाएगा ह दूर रहें बागी बागी मेरा परसनली मानना है कि आइफोन 13 और आइफोन 14 के बीच अगर डिफ्रेंज आठ से दस से ज़ादा का पढ़ रहा है तो आइफोन 13 ले अधरवाइस आइफोन 14 तो यह सब हमारे रीजन थे इस आइफोन 14 को बाई करने के इसके अलावा मुझे अच्छा मिला इस वीडियो पर तो मैं फुल रिव्यू एपल का जरूर डालूंगा इसके अलावा एक वीडियो डालने वाला हूं मैं 20,000 में बेस्ट और 15,000 में बेस्ट फोन जो की ओर्डर हो चुका है तो थैंक्स वो वॉचिंग बत्तरा जी टेक